नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamta Tiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल Mamtasway में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह ज़रूर लिखिए। तो चलिए आज हम इस video में जानेंगे कि पत्नियां अगर घर में ये कार्य करती हैं तो उस घर को ना बर्बाद होते बिल्कुल देर नहीं लगती। तो इसके लिए मैं पांच बातें आपके साथ शेयर करूंगी, तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा video पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे video के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और video को लाइक भी कीजिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि देखिए, आ, पति हो या पत्नी हो, सबके लिए थोड़ा सा एक बात जो पहला नियम है मान लीजिए वो बता देती हूँ कि सबसे पहले ना भगवान से विनती करते रहिए। वो मतलब जिस भी, हर कार्य के लिए तो ऐसे तो हम भगवान से विनती करते हैं, लेकिन शादी विवाह जो है ना बड़ा रिस्की चीज़ है जी। ये जीवन को मतलब सुखमय, सुंदर और इतना खूबसूरत बना देता है ना कि ज़िंदगी कहाँ से कहाँ मोड़ ले लेती है। और ये ऐसा चीज़ है ना कि जब बर्बाद करता है तो हम कैसे रहते हैं और हम कैसे हो जाते हैं। तो इसलिए भगवान से विनय कीजिए, विनती कीजिए कि हे भगवान जी, जो ही हमें पति रूप में मिल रहा है, जो ही हमें पत्नी रूप में मिलेगी, वो सही आदमी मिले, वो पत्नी मिले या वो पति मिले, जो ही मिले बिल्कुल सही मिले, ईमानदार मिले, प्यार करने वाला मिले। मतलब एक एक पत्नियां भी मिल जा रही है ना कि पतियों का जीवन जो है नर्क के समान हो जा रहा है, और एक एक पति भी मिल जा रहा है ना कि वो लड़की कितने नाजुक से पल कर आ रही है मायके से, लेकिन ऐसे पति मिल जाते हैं कि उसका भी जीवन वो नर्क बना देते हैं। तो इसलिए मैं तो कहूँगी हर लड़के और लड़कियों के लिए जो शादी योग्य हैं, सोते उठते हमेशा भगवान को विनती कीजिए कि हे भगवान जी, जो ही मेरे भाग्य में मेरे लिए बनाए हैं वो सही इंसान से हमारी भेंट हो, अच्छा इंसान हमें मिले जिससे हमारा जीवन जो है सुखमय आगे बढ़े, ज़िंदगी हमारी जो उज्जवल हमारा भविष्य बने, ये ना कि जो था उससे भी बद से बदतर हमारा ज़िंदगी हो जाए। तो ये चीज़ आपको दिन रात भगवान के पास आपको प्रार्थना करते रहनी चाहिए कि अच्छा घर परिवार मिले, अच्छा वर मिले, अच्छा वधू मिले। थोड़ा ज़रूर भगवान से आपको विनती हर रोज़ करनी चाहिए जब तक कि शादी हो नहीं जाती। ठीक है, तो ये हो गया हमारा पहला नियम, पहली बात कि थोड़ा सा इस बात को आप लोग गौर कीजिएगा। दूसरी बात क्या है, थोड़ा सा पतियों के लिए बता दे रही हूँ, ध्यान रखिएगा कि जिस घर में घर की लक्ष्मी जो है पत्नी अगर रोती है, दुखी रहती है किसी भी कारण से, वो आपके कारण के, आपकी वजह से हो या आपके पेरेंट्स की वजह से हो या ससुराल में और भी किसी वजह से, अगर उस घर में उस घर की बहू, उस घर की माँ, उस घर के लोग अगर दुखी रहते हैं ना, महिलाएं अक्सर, तो इतना समझ लीजिए, अधिकतर पत्नियों के लिए बता दे रही हूँ क्योंकि पति भी दुनिया में सब एक जैसे नहीं हैं और बहुत सारे पति अच्छे भी हैं और बहुत सारे पति मतलब सही नहीं है, पत्नियों को बहुत अधिक मतलब दुख देने लगते हैं। उनके लिए थोड़ा सा ज़रूरी है ये बात ध्यान रखिएगा कि अगर आपके घर में अगर पत्नी रोती है ना, दुखी रहती है, किसी भी बात पे अगर वो विलाप करती है, तो उसका डायरेक्ट सीधा असर पति के ऊपर होता है। मैं तो हर videos में बताती हूँ कि किसी लक्ष्मी जी की पूजा करने की ज़रूरत नहीं है, अपने घर की लक्ष्मी का पहले पूजा कीजिए ना, देखिए ना आपके घर में दरिद्रता का निवास ही नहीं होगा। जिस घर में स्त्री खिलखिला कर हंसती है, खुश रहती है, उस घर में ऐसे ही लक्ष्मी माता प्रसन्न रहती है और लक्ष्मी का निवास रहता है। लक्ष्मी माता का सदैव हाथ रहता है उस पति के ऊपर, उस घर के ऊपर। और जिस घर में अगर पत्नी रोती है, लिख कर रख लीजिए, आप उसको परेशान करते हैं, प्रताड़ित करते हैं, इतना जान लीजिए उस घर में तो दरिद्रता का निवास रहता है और बरकत और बढ़ोतरी तो एकदम भूल जाइएगा, कभी नहीं होगी, कभी नहीं होगी। अगर उस लायक पत्नी है और फिर भी आप रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन हर पत्नियां भी अच्छी नहीं है, वो भी एक से एक पत्नियां भी हैं, लेकिन अगर जो अच्छी पत्नी है और उसका आप इज्जत नहीं करते, उसकी कदर नहीं करते हैं, तो अपने घर में ना बिल्कुल आशा मत कीजिएगा कि आपको जीवन में कभी कभी भी सुख समृद्धि भी और संपन्नता मिल सकती है, कभी नहीं मिलेगी। इसलिए कभी अपनी पत्नी को प्रताड़ित मत कीजिए, दुखी मत कीजिए, उसको रुलाइए मत, क्योंकि अगर पत्नियां ऐसा करेंगी तो आप कभी सफलता को नहीं छू सकते, कभी एक सफल व्यक्ति नहीं बन सकते। ये आप बात मान कर चलिएगा जो ऐसा करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दूसरा नियम कि कभी अपनी पत्नियों को दुखी मत कीजिए। तीसरी बात है कि देखिए, कभी भी शुभ अवसर पर, जैसे आपका मैरिज एनिवर्सरी है, जैसे फर्स्ट जनवरी है, जैसे पत्नी का बर्थडे है या बच्चों का बर्थडे है, शुभ दिनों पे ना, जो दिन हमेशा नहीं आते, साल में एक बार आते हैं, वैसे सब दिनों पर कभी भी पति पत्नी को झगड़े नहीं करने चाहिए, कभी मत कीजिए, क्योंकि ऐसे तुतु में, में थोड़ा बहुत हो जाए हो जाए, लेकिन शुभ दिनों पे ना मतलब आपको बिल्कुल बच बचा कर रहनी चाहिए। न्यू ईयर में फर्स्ट जनवरी को तो कभी आपको झगड़ा लड़ाई नहीं करनी चाहिए। ऐसा माना जाता है ना कि हमारा पूरा साल ठीक उसी प्रकार से हमारा साल भी दुखी, कलेश वाला, परेशानी वाला साल भी गुजरता है। तो कितना भी मन में गुस्सा आए, किसी भी कारण से, बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, कारण हो सकते हैं, तो थोड़ा सा बर्दाश्त कीजिए, थोड़ा सा बचाइए कि नहीं आज फर्स्ट जनवरी है, नहीं आज मैरिज एनिवर्सरी है, नहीं आज बर्थडे है बच्चों का या कुछ भी, उस दिन आपको कभी अपने घर में कलेश कलह नहीं करनी चाहिए। छोटी छोटी बातों पर आपको गुस्सा नहीं करनी चाहिए। गुस्सा आए भी तो थोड़ा सा कंट्रोल कीजिए, क्योंकि आ, मतलब ऐसे शुभ दिनों पर आपके लिए बिल्कुल सहता नहीं है, वो सही नहीं होता आपके जीवन के लिए, आपके परिवार के लिए, आपकी ज़िंदगी के लिए और भी हर चीज़ों के लिए। वो आपके घर में जो बोलते हैं ना कचर कचर कचकच कचकच करना किसी भी शुभ दिन पे बिल्कुल हमारे घर के लिए, हमारे हित के लिए और हमारे जीवन के लिए शुभ नहीं होता। तो इसलिए थोड़ा सा बच बचा कर रहिए और पत्नियों के साथ कभी तू तू मैं मैं ना करें। और पत्नियां भी अपने पतियों को परमेश्वर समझे, क्योंकि हमारे पति से बड़ा परमेश्वर इस धरती पर हमारे लिए कोई नहीं है। हमें भी ऐसा नहीं है कि हम इस भगवान की पूजा करें, इतना सारे उपवास रख रहे हैं, व्रत रख रहे हैं और पति का तो आदर ही नहीं करते हैं, उनको डांट के ही बोलते हैं, तो वो भी पत्नियों के लिए सही नहीं है और उनके पति के लिए भी सही नहीं है। ये हो गया हमारा तीसरा नियम। चौथी बात है कि देखिए, अपने पति के होते हुए, अपनी पत्नी के होते हुए बिना अगर किसी भी तीसरे का अपने मन में आप ख्याल लाते हैं ना कि महिलाएं भी अगर पति के रहते हुए किसी दूसरे मतलब पराये पुरुष के बारे में सोचती हैं, तो इससे बड़ा पाप दुनिया में नहीं है। बहुत बड़ा पाप है कि अपने पति के बारे में हमें सोचनी चाहिए, ना कि किसी पराये पुरुष के बारे में। पत्नियों को भी उसका बहुत बड़ा पाप लगता है और भुगतना भी पड़ता है, और पतियों को भी अपनी पत्नी के होते हुए, रहते हुए कभी भी गैर पराई औरत के बारे में सोचना भी एक pati patni के लिए बहुत बड़ा पाप माना जाता है। तो हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं ना कि देखना तो बहुत दूर की बात है, अगर गैर के बारे में हम सोचते भी हैं ना, वो भी हमारे पति के ऊपर उसका प्रभाव पड़ता है और हमारे पत्नी के ऊपर भी पड़ता है, हमारे घर के ऊपर भी पड़ता है। ये बहुत बड़ा पाप है। तो एक दूसरे के रहते हुए आपको कभी किसी गैर के बारे में नहीं सोचनी चाहिए। अगर अपने घर की भलाई चाहते हैं, बढ़ोतरी चाहते हैं, बरकत चाहते हैं, शांति चाहते हैं अपने घर में, तो कभी दूसरे को पलट कर देखना तो बहुत दूर की बात है, सोचना भी आपके लिए बिल्कुल सही नहीं होता। तो ये हो गया हमारा चौथा नियम।
पांचवी बात क्या हो गई, पति पत्नी दोनों के लिए है, लेकिन अधिकतर पति लोग ही करते हैं। मैं देखती हूँ पत्नियों को दबाने में बड़ा उनको मज़ा आता है, तो ऐसी बात नहीं है। देखिए, मैं कई बार बता चुकी हूँ कि दोनों में अगर एक दुखी रहेगा ना तो कभी आपका घर सुख में नहीं आगे बढ़ेगा, ना आपका रिश्ता आगे सही चलेगा। तो इसलिए दोनों को समान दृष्टि से एक दूसरे को देखनी है, एक तरीके से आदर करना है दोनों का। और आपको क्या करनी है कि बात बात पर गुस्सा नहीं करनी है पत्नी के ऊपर। जो नहीं आता है सिखा दीजिए ना, उससे क्या हो जाता है। अगर हम ऐसा नहीं है कि दुनिया में हर आदमी हर चीज़ में एकदम परिपूर्ण है, सब कुछ उसको आता ही है। जो नहीं आता है थोड़ा बहुत सिखा दीजिए। ऐसी बात नहीं है कि हम बात बात में पत्नी, बात बात में अगर आप गुस्सा भी करते हैं ना तो इससे भी बहुत अधिक इफेक्ट पड़ता है उस आदमी के ऊपर। और जो हम जानते भी रहते हैं ना, डर से सब भूल जाते हैं। जो जानते हैं वो भी लगता है कि पति डांटेंगे, पत्नी डांटेगी, वो आदमी और नर्वस हो जाता है और वो नर्वसनेस फील करने लगता है। और फिर क्या होती है कि जो जानते हैं वो भी हमारे दिमाग से डर की वजह से निकलते जाता है। तो इसलिए कभी अपना ऐसा ना हो कि हम पति हैं तो हम रोज़ दो चार बात सुनाएंगे, हम गुस्सा करेंगे, ये आपको शोभा नहीं देता। या हम पत्नी हैं तो चलो हमारे पति हैं पकड़ के डांट दें। दोनों के लिए मैं बता रही हूँ, कभी एक दूसरे पर बात बात पर आपको गुस्सा नहीं करनी चाहिए। किसी तीसरे के बहकावे में आकर आपस में आपको लड़ाई झगड़ा कभी नहीं करनी चाहिए कि तीसरे आदमी को बड़ा अच्छा लगे कि बढ़िया है, आपस में ही युद्ध हो रहा है, तो ऐसा सब हमें मौका नहीं देनी चाहिए। बच बचा कर थोड़ी सी रहनी चाहिए कि तीसरे को कभी मौका ना मिले खुश होने का। तो यही हमारे कुल पांच नियम थे, पांच बातें थी, थोड़ा सा आपको ध्यान देकर चलनी चाहिए। तो यहीं तक का था हमारा video. आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस video से जितनी भी पति और पत्नी हैं उनको ज़रूर लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए video में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए अपने रिश्ते में।